आज हम आपके लिए अमृतसर के अंदर 118 sq yard का सिंगल स्टोरी घर लेके आए हैं। यह 2 BHK का घर आपको काफ़ी अच्छे दामों पे मिल जाएगा। आप इस घर का फ्रंट एलिवेशन देखिए, आसपास भी काफ़ी अच्छे घर बने हुए हैं। इस घर का फ्रंट 21 फुट है और इसकी लंबाई 50 फुट है। घर के बाहर 30 फुट की रोड है। घर के बाहर आप देखिए 8 फुट का मेन गेट लगाया गया है। घर के अंदर एंटर करते ही पार्किंग स्पेस है। यहीं से आप देखिए स्टेयर के ऊपर फर्स्ट फ्लोर के लिए जा रही है। साइड में आप देखिए 4 फुट का सेटबैक एरिया दिया गया है। यहीं पर आप देखिए वॉश बेसिन लगाया गया है, वॉशिंग एरिया बनाया गया है और एक टॉयलेट की स्पेस दी गई है। बड़े आराम से यहाँ पार्किंग के अंदर आप अपनी कार पार्क कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी स्पेस दी गई है। जैसे आप देख रहे हैं गैस पाइपलाइन का कनेक्शन यहाँ आया हुआ है। घर के अंदर एंटर करते ही सबसे पहले देखिए लॉबी की स्पेस है। लॉबी के अंदर आप देखिए प्रॉपर सिटिंग एरिया बनाया गया है। फ्लोर के ऊपर विट्रीफाइड टाइल लगाई गई है। काफ़ी अच्छे तरीके से पूरा फर्नीचर सेट किया गया है। लॉबी के अपोजिट ही आप देखेंगे किचन की स्पेस है। आइए आपको किचन एरिया दिखाते हैं। किचन एरिया के अंदर आप देखिए यू शेप का काउंटर बनाया गया है। प्रॉपर आप देखिए फ्रिज के लिए अलग से स्पेस दी गई है। काउंटर के ऊपर ग्रेनाइट मार्बल लगाया गया है। रोशनी वेंटिलेशन के लिए विंडो दी गई है। काफ़ी अच्छी स्पेशियस किचन है ये। लॉबी के साथ ही फ्रंट साइड पे आप देखेंगे तो ड्राइंग रूम की स्पेस दी गई है। काफ़ी अच्छा बड़ा ये रूम है। रोशनी वेंटिलेशन के लिए विंडो दी गई है। सेपरेट बाहर से भी एक इसकी एंट्री के लिए दरवाज़ा दिया गया है। यहाँ पे आप अपना पूरा सोफ़ा सेट फर्नीचर सेट कर सकते हैं और लॉबी एरिया को आप अपना एज ए डाइनिंग एरिया बना सकते हैं। काफ़ी अच्छे तरीके से पूरा आपका फर्नीचर यहाँ सेट हो जाएगा। Ground फ्लोर पर दो बेडरूम है। आइए आपको बेडरूम दिखाते हैं। बेडरूम के अंदर देखिए प्रॉपर डबल बेड लगाया गया है विद साइड टेबल। काफ़ी अच्छी स्पेस है। बेड के अपोजिट भी आप देखेंगे काफ़ी अच्छी स्पेस है। यहाँ पे आप अपना टीवी यूनिट बनवा सकते हैं और सिटिंग एरिया सेट कर सकते हैं। इस रूम के साथ अटैच डक्ट एरिया है। डक्ट एरिया के अंदर वॉश बेसिन लगाया गया है। ऊपर से इसको जाल लगा के कवर किया गया है। यहीं से रास्ता बाथरूम की तरफ जाता है। बाथरूम आप देखिए काफ़ी अच्छे तरीके से वॉल और फ्लोर टाइल लगाई गई है और पूरी बाथरूम की फिटिंग इसके अंदर इंस्टॉल है।
हमारी दी इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Unlock super property bell icon को प्रेस कीजिए, लाइक एंड शेयर कीजिए। इसी तरह की अच्छी हिडन इन्फॉर्मेशन हम लोग आपके लिए लेके आते रहते हैं। आप ये सेकंड बेडरूम देखिए। इस बेडरूम के भी अंदर प्रॉपर स्पेस दी गई है। Double bed with side table easily आ जाएगा। बेड के अपोजिट काफ़ी अच्छी स्पेस है, वहाँ पे आप अपना टीवी यूनिट और वार्डरोब भी बनवा सकते हैं। रोशनी वेंटिलेशन के लिए शाफट एरिया से विंडो दी गई है। इस बेडरूम से भी एक रास्ता बाथरूम की तरफ जाता है। ये दोनों कमरों का कॉमन बाथरूम है। ये 118 गज का सिंगल स्टोरी 2 BHK का घर है। काफ़ी अच्छी लोकेशन पे ये घर बना हुआ है। काफ़ी अच्छे तरीके से इसका लेआउट बनाया गया है। आप ये बाहर स्टेयरकेस देखिए, तीन फुट वाइड स्टेयरकेस है। स्टेनलेस स्टील की रेलिंग लगाई गई है। स्टेयरकेस के ऊपर मार्बल लगाया गया है। ममटी एरिया के अंदर आप देखिए काफ़ी अच्छी स्टोरेज की स्पेस दी गई है। काफ़ी घर का एक्स्ट्रा सामान यहाँ पे आप रख सकते हैं। रोशनी वेंटिलेशन के लिए विंडो दी गई है। बाहर बालकनी के लिए भी रास्ता दिया गया है और ये बैक टेरेस के लिए भी आप देखिए स्टील का गेट लगाया गया है। प्रॉपर वाटर प्रूफिंग करके टाइल लगाई गई है। डक्ट एरिया को कवर किया गया है। वॉशिंग एरिया के लिए आप देखिए नल का प्रोविज़न दिया गया है। ममटी एरिया के ऊपर वाटर टैंक लगाया गया है। काफ़ी अच्छी लोकेशन पे, काफ़ी अच्छे दामों पे 118 गज की कोठी आपको मिल जाएगी। इसकी कीमत सिर्फ 25 लाख रुपए है। अगर आप इस प्रॉपर्टी को ख़रीदना चाहते हैं तो आप हमारे से कांटेक्ट कीजिए। Thank you for watching my video.